दोस्तों, आज हम E S A पे बात करेंगे। E S A means electrostatic assist या इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रिंटिंग असिस्ट। इसका यूज gravure Printing में प्रिंटिंग क्वालिटी में सुधार करने के लिए किया जाता है। E S A dot missing, printing area में pin holes, cell filling आदि प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यूज किया जाता है। डेकोरेटिव एंड फ्लेक्सिबल पैकेजिंग के लिए मॉडर्न gravure Printing प्रेस में E S A नामक एक इक्विपमेंट है जो इंक को gravure Printing की सेल से यानी इमेज एरिया से सबस्ट्रेट पर ट्रांसफ़र सुनिश्चित करने में निर्णायक होता है, जिससे प्रिंटिंग की क्वालिटी बहुत अच्छी आती है, प्रिंटिंग की क्वालिटी में इम्प्रूवमेंट होता है। इम्प्रेशन रोलर जिसमें स्लीव माउंट होता है को इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज से चार्ज करने से इम्प्रेशन रोलर और ग्रेव्योर सिलेंडर के बीच एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड जनरेट हो जाती है जो सिलेंडर की सेल में इंक पर एक फोर्स लगाती है। यह फोर्स या इंश्योर करता है कि सिलेंडर के सेल से इंक सबस्ट्रेट पर पूरी तरह से ट्रांसफ़र हो जाए। इस तरह E S A system proper print में सपोर्ट करता है। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि जब कोई भी आवेशित सरफेस होता है, चार्ज सरफेस होता है, तो वह हमेशा न्यूट्रल होने की कोशिश करता है। वहीं जब आवेश अपोजिट हो, मीन्स एक बॉडी पे प्लस चार्ज और दूसरी बॉडी पे निगेटिव चार्ज हो, तो वह एक दूसरे के प्रति अट्रैक्टिव रहते हैं, एक ही दूसरे के प्रति खींचा जाता है जब तक कि वह न्यूट्रल अवस्था में, संतुलित अवस्था में ना हो जाए। इसी इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से gravure Printing होती है। अब आपको थोड़ा शॉर्ट में gravure Printing principle के बारे में बताता हूँ, जो ये को समझने में आपकी मदद करेगा, जो जानना जरूरी है। सिलेंडर के सेल में बार बार इंक कैपिलरी एक्शन से फिल होती है। कैपिलरी फोर्स किसी एक्सटर्नल फोर्स के बिना या फोर्स के अपोजिट, जैसे ग्रेविटेशनल फोर्स के opposite liquid flowing through या नैरो स्पेस, तो इस फोर्स को कैपिलरी फोर्स कहते हैं। जिस फोर्स से लिक्विड ग्रेविटी के अपोजिट फ्लो करता है उस फोर्स को हम कैपिलरी फोर्स कहते हैं। Gravure Printing process में इंक वह लिक्विड है और सिलेंडर सेल वह नैरो स्पेस है जिसमें ग्रेविटेशनल फोर्स के अपोजिट सिलेंडर सेल में बार बार इंक फिल होती रहती है, जबकि यहाँ इंक इंक ट्रे में नीचे की तरफ रखी रहती है सिलेंडर से।
इंक पर ग्रेविटेशनल फोर्स नीचे की तरफ होता है, पर कैपिलरी एक्शन के कारण सिलेंडर पर बनी नलिकाओं में बार बार कंटिन्यू इंक फिल होती रहती है। यह तो हुआ एक प्रोसेस। और दूसरा, सिलेंडर पर इमेज एरिया डेप्थ में और नॉन इमेज एरिया रिलीफ में होता है। जो ink image area means depth में होती है, तो डेप्थ की इंक को प्रेशर से सबस्ट्रेट पर ट्रांसफ़र करना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि प्रेशर देने पर प्रेशर नॉन इमेज एरिया पर अप्लाई होगा, ना कि इमेज एरिया पर, क्योंकि इमेज एरिया नीचे है, डेप्थ में है। तो यहाँ पर प्रिंटिंग के लिए इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का यूज किया जाता है। आप सभी जानते हैं कि जब किसी सरफेस को रगड़ते हैं तो उस सरफेस पे कुछ आवेश आ जाता है, मीन्स वह सरफेस चार्ज हो जाती है। तो ग्रेव्योर मशीन पर सबस्ट्रेट मशीन पर लगे रोलरों पर रगड़ते हुए ट्रेवल करता है, जिससे सबस्ट्रेट आवेशित हो जाता है। यहाँ पर इंक ग्राउंडेड ट्रॉली मीन्स ज़मीन से टच इंक ट्रे में रहती है, तो उस पर कोई भी चार्ज नहीं होता है, मीन्स इंक और सिलेंडर पर कोई भी चार्ज नहीं होता है, पर सबस्ट्रेट पर इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज होता है, जिससे जब दोनों को पास लाते हैं तो एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड जनरेट होता है जो इंक को सबस्ट्रेट पर ट्रांसफ़र कर देता है। ये दोनों capillary action plus electrostatic field gravure printing process को कंप्लीट करती है। ये तो हो गई gravure printing principal की बात। अब इसमें ESA की बात पर वापस आ जाए तो सबस्ट्रेट पर प्लस चार्ज होता है, इंक पर न्यूट्रल चार्ज होता है, उस पर किसी तरह का वो चार्ज नहीं होता है, क्योंकि वो जहाँ रखा होता है वो ट्रॉली, वो ट्रे एक ट्रॉली से कनेक्टेड रहती है और वो ट्रॉली ग्राउंडेड रहती है, जिससे वो न्यूट्रल अवस्था में रहती है। ESA ESA से इम्प्रेशन रोलर को इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज किया जाता है। चार्ज सरफेस जब सिलेंडर के पास आता है तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से सेल में मौजूद इंक की सरफेस टेंशन बदल जाती है, सरफेस टेंशन कम हो जाती है। अब इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स द्वारा इंक को सिलेंडर के सेल से खींचा जाता है। ESA से इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज जितना अधिक दिया जाएगा, सिलेंडर की सेल में इंक पर फोर्स भी उतना अधिक लगेगा। परिणाम स्वरूप सबस्ट्रेट पर इंक की मात्रा का विस्तार होगा, मीन्स पूरी पूरी इंक सेल से सबस्ट्रेट पर ट्रांसफर होगी। पर ध्यान रहे, इम्प्रेशन रोलर में यूज होने वाला रबर रोलर या स्लू गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिक होना चाहिए। यदि बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिक है तो वो चार्ज नहीं होगा। ESA के लिए अलग स्लीव आता है और ESA use करने से इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स अधिक होने के कारण इंक सेल से थोड़ी बाहर आ जाती है। यदि इम्प्रेशन रोलर का प्रेशर बहुत अधिक होगा तो इंक के डॉट्स आपस में मिल जाएंगे, जिससे मॉटलिंग की समस्या उत्पन्न हो सकती है। तो इम्प्रेशन रोलर का प्रेशर अधिक नहीं होना चाहिए। ESA दो तरह का होता है, एक बार टाइप और एक कोर टाइप। अब अधिकतर इंडस्ट्री में आपको बार टाइप ही लगेगा, क्योंकि इसको अलग से कभी भी लगाया जा सकता है और कभी भी इसको निकाल के अलग यूनिट चेंज किया जा सकता है, इसलिए बार टाइप आपको अधिकतर इंडस्ट्री में मिलेगा। इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ऐसा ही सीखते रहते और जीवन का आनंद लेते रहिए।